नमस्कार, आप देख रहे हैं Sansad Television का विशेष कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद Fateh Tipu. प्रधानमंत्री narendramodi ने विधि व्यवस्था से जुड़े विशेषज्ञों से ऐसी वैश्विक कानूनी प्रक्रिया तैयार करने का आह्वान किया है जिसमें साइबर आतंकवाद और धन शोधन जैसी गतिविधियों से निपटा जा सके। दिल्ली में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय अधिवक्ता सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि साइबर अपराध, धन शोधन और कृत्रिम बुद्धिमत्ता के दुरुपयोग से निपटने के लिए वैश्विक व्यवस्था तैयार करना जरूरी हो गया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि केवल एक सरकार ऐसा नहीं कर सकती और इसके लिए विभिन्न देशों की कानूनी प्रणालियों को मिलकर काम करना होगा। उन्होंने कहा कि जब खतरा वैश्विक हो तो उससे निपटने के तरीके भी वैश्विक होने चाहिए।
हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जो डीपली कनेक्टेड है। हर लीगल माइंड या इंस्टीट्यूशन अपने ज्यूरिडिक्शन को लेकर बहुत सचेत है, लेकिन ऐसी कई ताकतें हैं जिनके खिलाफ हम लड़ रहे हैं, वो बॉर्डर्स या ज्यूरिडिक्शंस की परवाह नहीं करती। और जब खतरे ग्लोबल है तो उनसे निपटने का तरीका भी ग्लोबल होना चाहिए। साइबर टेररिज्म हो, मनी लॉन्ड्रिंग हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो और इसके दुरुपयोग की भरपूर संभावनाएं हो, ऐसे अनेक मुद्दों पर सहयोग के लिए ग्लोबल फ्रेमवर्क तैयार करना सिर्फ किसी शासन या सरकार से जुड़ा मामला नहीं है। इसके लिए अलग-अलग देशों के लीगल फ्रेमवर्क को भी एक दूसरे से जुड़ना होगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि विधि व्यवसाय से जुड़े लोगों के अनुभव ने स्वतंत्र भारत की नींव मजबूत की है। उन्होंने कहा कि न्यायपालिका और अधिवक्ता भारतीय न्याय प्रणाली के वर्षों से संरक्षक रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि विधि व्यवस्था से जुड़े विशेषज्ञों ने किसी भी देश के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
मैं भारत के सुप्रीम कोर्ट को इसके लिए बधाई भी बधाई दूंगा कि उसने अपने फैसलों को कई स्थानीय भाषाओं में भी अनुवाद करने की व्यवस्था की है। इससे भी भारत के सामान्य व्यक्ति को बहुत मदद मिलेगी। भारत में तो सदियों से पंचायत के जरिए विवादों के निपटारे की व्यवस्था रही है, हमारे संस्कार में रहा है। इस इनफॉर्मल व्यवस्था को एक व्यवस्थित रूप देने के लिए भी भारत सरकार ने मीडिएशन एक्ट बनाया है। भारत में लोक अदालत की व्यवस्था भी विवादों को हल करने की दिशा में बड़ा माध्यम है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने 1500 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ किया। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास और काशी संसद सांस्कृतिक महोत्सव 2023 के समापन समारोह में शिरकत किया। वाराणसी प्रवास के दौरान सबसे पहले प्रधानमंत्री ने यहां अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी। यहां आधुनिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम लगभग 450 करोड़ रुपए की लागत से 30 एकड़ से अधिक क्षेत्र में बनाया जाएगा। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि क्रिकेट के जरिए दुनिया भारत से जुड़ रही है। ऐसे में बनारस का ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम पूरे पूर्वांचल का चमकता हुआ सितारा बनने वाला है। उन्होंने कहा कि ये स्टेडियम न सिर्फ वाराणसी के लिए बल्कि पूर्वांचल के युवाओं के लिए एक वरदान जैसा होगा।
आज क्रिकेट के जरिए दुनिया भारत से जुड़ रही है। दुनिया के नए-नए देश क्रिकेट खेलने के लिए आगे आ रहे हैं। जाहिर है आने वाले दिनों में क्रिकेट मैचों की संख्या भी बढ़ने जा रही है और जब क्रिकेट मैच बढ़ेंगे तो नए-नए स्टेडियम भी जरूरत पड़ने वाली है। बनारस का ये इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम इस डिमांड को पूरा करेगा। पूरे पूर्वांचल का चमकता हुआ ये सितारा बनने वाला है। यूपी का ये पहला स्टेडियम होगा जिसके निर्माण में बीसीसीआई का भी बहुत सहयोग होगा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार खेल और खिलाड़ियों को बढ़ावा देने के लिए काम कर रही है। नौ वर्ष पहले की तुलना में इस वर्ष केंद्रीय खेल बजट तीन गुना बढ़ाया गया है। खेलो इंडिया प्रोग्राम के बजट में पिछले वर्ष की तुलना में लगभग सत्तर फीसदी की वृद्धि की गई है। उन्होंने कहा कि काशी की युवा खेलों की दुनिया में नाम कमाएँ, इसके लिए उच्च स्तरीय सुविधाएँ मुहैया कराने का प्रयास है।
काशी के युवा स्पोर्ट्स की दुनिया में अपना नाम कमाए, मेरी यही कामना है। इसलिए हमारा प्रयास वाराणसी के युवाओं को उच्च स्तरीय खेल सुविधाएँ देने का है। इसी सोच के साथ, इस नए स्टेडियम के साथ ही सीगरा स्टेडियम पर भी करीब 400 करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। सीगरा स्टेडियम में 50 से अधिक खेलों के लिए जरूरी सुविधाएँ विकसित की जा रही है। और इसकी एक और खास बात है, ये देश का पहला बहुस्तरीय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स होगा जो दिव्यांगजनों को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी के संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय में स्थानीय महिलाओं के साथ संवाद कार्यक्रम में हिस्सा लिया। नारी शक्ति वंदन अभिनंदन कार्यक्रम में महिला आरक्षण विधेयक लाए जाने पर महिलाओं की ओर से प्रधानमंत्री का स्वागत और आभार जताया गया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि नारी शक्ति वंदन कानून से हमारा लोकतंत्र और मजबूत होगा। उन्होंने कहा कि कुछ ही समय में दुर्गा पूजा का उत्सव शुरू होने वाला है। नारी शक्ति वंदन अधिनियम ने इस बार दुर्गा पूजा के उत्साह को और भी कई गुना बढ़ा दिया है। इस कानून से देश की महिला विकास के लिए रास्ते खुलेंगे। Lok Sabha और विधानसभा में महिलाओं की उपलब्धि बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि संसद में नारी शक्ति वंदन जैसा ऐतिहासिक कानून पास होने के बाद वो सबसे पहले काशी में महिलाओं का आशीर्वाद लेने आए हैं।
नारी शक्ति वंदन अधिनियम ने इस बार नवरात्रि के उत्साह को और भी कई गुना बढ़ा दिया है। इस कानून से देश के लिए महिला विकास के नए रास्ते खुलेंगे। Lok Sabha और विधानसभा में महिलाओं की उपस्थिति बढ़ेगी। मैं उस उपलब्धि के लिए आपको भी और देश भर की माताओं बहनों को आज काशी की पवित्र धरती से हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं।
काशी के विकास और विरासत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सपना साकार हो रहा है। प्रधानमंत्री ने काशी संसद सांस्कृतिक महोत्सव के क्लोजिंग सेरेमनी को संबोधित करते हुए कहा कि वह जब 2014 में यहां आए थे तब उन्होंने जिस काशी की कल्पना की थी वो सपना धीरे-धीरे साकार हो रहा है। उन्होंने कहा कि काशी संसद सांस्कृतिक महोत्सव जैसे प्रयास इस प्राचीन शहर की सांस्कृतिक जीवंतता को मजबूत करते हैं। उन्होंने कहा कि देश और दुनिया के पर्यटकों के लिए काशी जल्द ही आकर्षण का एक नया केंद्र बनेगा।
काशी सांसद टूरिस्ट गाइड, उसकी कंपटीशन भी आयोजित की जाएगी। आप गाइड बनकर के आइए, लोगों को समझाइए एक एक जगह का विषय में और इनाम पाइए। उसके कारण लोगों को पता चलेगा कि इस शहर में गाइड का एक कल्चर बन रहा है। और मुझे ये काम इसलिए करना है कि मैं चाहता हूं मेरी काशी का दुनिया में डंका बजना चाहिए। और मैं चाहता हूं कि पूरी दुनिया में अगर कोई कहीं गाइड की बात करे तो काशी के गाइड्स का नाम सबसे सम्मान से लिया जाए। मैं सभी काशीवासियों से अपील करना चाहूंगा कि आप अभी से तैयारी करिए और बढ़ चढ़ करके उसमें हिस्सा लें।
इस मौके पर प्रधानमंत्री ने पूरे उत्तर प्रदेश में करीब 1115 करोड़ रुपए की लागत से बने 16 अटल आवासीय विद्यालयों का उद्घाटन किया। साथ ही प्रधानमंत्री ने काशी संसद खेल प्रतियोगिता के पंजीकरण के लिए पोर्टल भी लॉन्च किया।
हमारा बनारस सदियों से शिक्षा का भी एक बड़ा केंद्र रहा है। बनारस की शैक्षणिक सफलता का सबसे बड़ा आधार है इसका सर्वसमावेशी स्वभाव। देश और दुनिया के कोने-कोने से आकर लोग यहां पढ़ाई करते हैं। आज भी दुनिया के कितने ही देशों से लोग यहां संस्कृत सीखने आते हैं, ज्ञान लेने आते हैं। आज हमने इसी भावना को केंद्र में रखकर यहां से अटल आवासीय विद्यालयों का शुभारंभ किया है।
आज जिन अटल आवासीय विद्यालयों का लोकार्पण हुआ है, उन पर करीब 1100 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। और ये ये स्कूल, इतने भव्य स्कूल, हमारे श्रमिक, हमारे हम मजदूरी करने वाले जो लोग हैं और समाज के जो सबसे कमजोर वर्ग हैं, उनके बेटे बेटियों के लिए किया गया काम है। और इससे उनको अच्छी शिक्षा मिलेगी, संस्कार मिलेंगे, आधुनिकतम शिक्षा मिलेगी।
आज राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की जयंती है। देश उनको नमन कर रहा है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। अपने संदेश में उन्होंने कहा कि राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की कालजयी रचनाओं ने राष्ट्रीय नवजागरण का उद्घोष किया। उनके शब्दों की ऊर्जा देशवासियों के लिए स्वतंत्रता संग्राम में स्वयं को समर्पित करने और आज़ादी के बाद राष्ट्र निर्माण में सहभागी बनने की ओजस्वी प्रेरणा बनी। फिलहाल हमारे विशेष कार्यक्रम नेशनल इवेंट्स में इतना ही। आप देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।